स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का RKR STUDY यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो के माध्यम से आप ऐसे टॉपिक के बारे में आज अध्ययन करेंगे जो आपके डीएड, बीएड, CTET और स्टेट जैसे एग्जाम के लिए या फिर कोई भी अन्य टेट एग्जाम होती है उसके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। वह टॉपिक आपका पावलोव का अनुक्रिया अनुबंध का सिद्धांत। इसे कई अलग अलग नामों से भी जाना जाता है। तो सिंपली आप समझिए कि पावलोव जो अपना सिद्धांत दिए थे, आप उसके बारे में इस वीडियो के माध्यम से जानकारी को प्राप्त करने वाले हैं। इस वीडियो के माध्यम से आप कौन-कौन चीज़ों को सीखेंगे, तो सबसे पहले आप जानेंगे कि ये जो अनुक्रिया अनुबंध सिद्धांत है यह क्या सिद्ध, ये क्या है। इसके साथ साथ आप जानेंगे कि पावलोव के जो सिद्धांत है उसके अन्य अलग-अलग कौन-कौन से नाम से जाना जाता है, और साथ ही साथ पावलोव ने अपने जो प्रयोग किए थे कुत्ता पे, उस प्रयोग के बारे में आप अध्ययन करेंगे। और अंत में इस प्रयोग के फलस्वरूप जो निष्कर्ष निकला, यानी अनुक्रिया अनुबंध सिद्धांत का शैक्षणिक महत्व क्या है, इसके बारे में आप अध्ययन करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग जानते हैं पावलोव का जो अनुक्रिया अनुबंध सिद्धांत है इसके बारे में। देखिए, पावलोव के अनुक्रिया अनुबंध सिद्धांत को जानने से पहले आपको थोड़ा सा पावलोव के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो पावलोव एक मनोवैज्ञानिक थे जो रूस के रहने वाले थे, ठीक है, रशियन मनोवैज्ञानिक हैं पावलोव, ये रूस के रहने वाले थे, ठीक है, और इन्होंने अपना प्रयोग कुत्ते पे किया था। तो दो बातें आप याद रखेंगे, एग्जाम में आती है कि पावलोव ने अपना प्रयोग के लिए किसको चुना, तो पावलोव ने अपने प्रयोग के लिए कुत्ते को चुना था। आप यहाँ पे इस बात को याद रखेंगे। साथ ही साथ पावलोव को मनोविज्ञान के क्षेत्र में 1904 ईस्वी में नोबेल पुरस्कार भी मिला गया था। मतलब आप यहाँ पर 1940 देख रहे हैं, ये 1904 है, ठीक है। तो पावलोव को 1904 ईस्वी में मनोविज्ञान के क्षेत्र में, ये भी याद रखिएगा, मनोविज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। तो ये तीन बात आप यहाँ से याद रखेंगे। और भी बातें हैं, हम लोग बात करते हैं, जैसे पावलोव को अनुबंधन का जनक कहा जाता है। ये जो अनुबंधक होती, अनुबंधन होती है, इसका जनक पावलोव को ही माना गया है। एक मनोवैज्ञानिक है हमारे पावलोव रशियन, इन्हीं को अनुबंधन का जनक माना गया है। तो ये चार पॉइंट पाँच पॉइंट जो आपको यहाँ पे दिख रही है, इसको आप याद रखेंगे। पावलोव से जुड़े हुए हैं, उनके जीवनी से जुड़े हुए हैं। अब हम लोग बात करते हैं पावलोव के सिद्धांत का अलग अलग नाम कौन सा है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। चूँकि मान लीजिए आप एक नाम से जानेंगे और दूसरे नाम को आपको नहीं पता है, और भले ही उस सिद्धांत के बारे में आपको पता है, फिर भी अगर एग्जाम में दूसरा नाम से पूछ दें तो फिर आप वहाँ पे कंफ्यूज कर जाएंगे और उसका आंसर नहीं दे पाएंगे। इसलिए सारे नामों का जानकारी होना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। जैसे सबसे पहले बात तो अनुक्रिया अनुबंध सिद्धांत, इन्हीं के सिद्धांत को कहा जाता है। क्लासिकल अनुबंध सिद्धांत भी इनके सिद्धांत को कहा जाता है। साथ ही साथ शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत भी इन्हीं का सिद्धांत है। अनुकूलन या फिर अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत भी इन्हीं का सिद्धांत है। और इस सिद्धांत को S-Type-Theory भी कहा जाता है। यानी कि ऐसा नहीं कि ये सिद्धांत सारे अलग-अलग सिद्धांत है, एक ही सिद्धांत उन्होंने दिया जो आज आप अध्ययन करेंगे इस वीडियो के माध्यम से, और उसी का ये सारे अलग-अलग नाम है। अनुक्रिया अनुबंध सिद्धांत, क्लासिकल अनुबंध सिद्धांत, शास्त्रीय अनुबंध सिद्धांत, अनुकूलन या फिर अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत, या फिर आप S-Type-Theory. अब आप लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो रहे हैं कि ये S-Type-Theory क्या है, तो इसके लिए बस थोड़ा सा आप लोग वेट कीजिएगा, वीडियो में आपको बताया जाएगा कि S-Type-Theory क्या है और इस सिद्धांत का नाम S-Type-Theory क्यों पड़ा था। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं इनके सिद्धांत के संदर्भ में तो इन्होंने अपने प्रयोग के लिए कुछ सामग्री का लिया, ठीक है। जैसे हम सभी लोग कोई कोई प्रयोग करते हैं तो कुछ कुछ चीज़ों की आवश्यकता होती है, इसीलिए इन्होंने भी अपना प्रयोग किया तो इनके लिए कुछ चीज़ों की आवश्यकता पड़ी, जिसमें सबसे पहले उन्होंने भूखा कुत्ता को लिया। यहाँ पे कभी-कभी आपको कुत्ता भी मिल सकता है, तो यहाँ पे ये ज़रूरी नहीं है कि आपका भूखा कुत्ता ही मिले, आपको अगर कुत्ता भी मिलेगा तो वहाँ पे टिक कीजिएगा कुत्ता में, ठीक है। दूसरी चीज़ उन्होंने भोजन को लिया और तीसरी चीज़ उन्होंने घंटी को लिया। तो उन्होंने तीन चीज़ों को लिया, एक लिया कुत्ता, दूसरा लिया भोजन और तीसरा लिया घंटी। अब इस तीनों चीज़ों को मिला करके वो एक एक्सपेरिमेंट करते हैं, यानी कि वो एक प्रयोग करते हैं। वह प्रयोग देखिए जो इसको कहा गया है कि पावलोव का कुत्ता पर प्रयोग, ठीक है। तो वो जो प्रयोग के लिए उन्होंने कौन-कौन सी चीज़ें की उसको चले एक एक करके हम लोग बारीकी से समझने का प्रयास करते हैं। देखिए पावलोव ने सबसे पहले कुत्ते को रस्सी से बांध दिया और उसके बाद उन्होंने क्या किया कि कुत्ते के सामने भोजन ला के रख दिया। चलिए तस्वीर के माध्यम से समझिए, कुछ इस प्रकार से उस तरह का तस्वीर बनेगी। कुत्ते को यहाँ पर देखिए रस्सी से बांधा जा रहा है, उसके सामने यहाँ पे अब भोजन रख दिया गया है और भोजन थोड़ी दूरी पे है, जो कुत्ता उस रस्सी से बंधे होने के कारण उसको आसानी से खा नहीं सकता है, ठीक है। तो इसको इस प्रयोग को उन्होंने किया तो इसके बाद उन्होंने देखा कि कुत्ते के सामने जैसे ही भोजन रखा जाता है तो उसके मुंह से लार आना स्टार्ट हो जाता है। जैसे हम सभी लोग कभी इमली को देखते हैं तो लार आना स्टार्ट हो जाता है मुँह से, क्या कभी गोलगप्पे को देखते हैं तो मुँह से लार आना स्टार्ट हो जाता है। तो कोई भी आ, हम लोग को जो पसंदीदा डिश होता है, जो मुझे बहुत पसंद है, वो देखते हैं तो खाने का मन कर जाता है। वही बात यहाँ पे कुत्ता के साथ भी हो रहा है, भूखा है बेचारा, और भोजन जैसे ही उसको सामने रखी जाती है उसके मुंह से लार आना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। लार ये स्वाभाविक क्रिया क्रिया है, हमारे मुंह से भी आ सकता है, किसी अन्य जानवर के मुंह से भी आ सकता है अगर वो भूख की स्थिति में है तो। तो ये हमारा स्वाभाविक क्रिया है लार का आना, ठीक है। अब उन्होंने क्या किया कि कुछ दिन तक ऐसे दिया, ऐसे ही कुत्ते के सामने भोजन रख देते थे, लेकिन उनके मन में आया ख्याल कि चलो अब मैं एक घंटी पहले बजाऊंगा, फिर कुत्ते के सामने भोजन रखूंगा और फिर मैं देखूंगा कि कुत्ता का रिएक्शन क्या है, कुत्ता का रिस्पॉन्स क्या है, ठीक है। तो कुछ दिन बाद वो क्या करते थे, पहले घंटी बजा देते थे, फिर उसके सामने भोजन प्रस्तुत करते थे, फिर भी वो पाते थे क्या कि कुत्ता के मुंह से लार आ ही रहा है, ठीक है। जैसे ही घंटी बजती कुत्ते के मुंह से लार आना स्टार्ट हो जाता, क्योंकि कुत्ते को पता था कि अब मुझे भोजन मिलने वाली है। जैसे कि सारे स्कूल में क्या होता है ना कि जैसे लंच का घंटी बजती है, जैसे हमारे सरकारी स्कूल में मिड डे मील योजना मिलती है, ठीक है, मध्याह्न भोजन योजना कह सकते हैं उसको, मिड डे मील योजना, ठीक है। तो मिड डे मील योजना जो होती है इसमें क्या होता है कि बच्चों को भोजन दिया जाता है। तो जैसे ही घंटियाँ बजती है सभी बच्चे के मन में एक आ गई कि चलो अब भोजन मिलने वाला है, सब बच्चे थाली निकालते हैं बैग से और चले जाते हैं किचन के पास, स्कूल के किचन के पास, जहाँ से उन्हें भोजन मिलने वाली है। तो सेम चीज़ें हैं, कुत्ता भी ये समझ गया कि घंटी बजेगी मतलब भोजन आएगा, तो यहाँ पर भोजन दिया जाएगा। तो इसलिए क्या हुआ कि जब उसके सामने घंटी बजती उसके मुंह से लार आना स्टार्ट हो जाता। ये प्रक्रिया को उन्होंने कई दिनों तक दोहराया, एक बार दो बार नहीं, कई दिनों तक दोहराया, ठीक है। और अंत में उन्होंने क्या किया कि एक दिन घंटी बजा दिया और भोजन उसके सामने नहीं रखा, ठीक है। कभी कभी होता है ना कि घंटी बजा दिया, स्कूल में भी घंटी बज जाते हैं और भोजन में थोड़ा सा विलंब रहता है। तो इसी तरह से कुत्ते को क्या किया कि घंटी बजा दिया और भोजन उसके सामने रखे ही नहीं। अब उसका रिस्पॉन्स के उन्होंने अनुक्रिया को देखा कि उसका रिस्पॉन्स किस तरह से आ रहा है, तो उन्होंने देखा कि भोजन नहीं रखा गया है लेकिन घंटी बजाया गया है, इतने में भी कुत्ते के मुंह से लार आना स्टार्ट हो गया। यानी कि वो जो उसका पहले का जो रिस्पॉन्स था भोजन देखने के बाद, वही रिस्पॉन्स वो बिना भोजन यानी घंटी बजाने के बाद भी कर रहा है। तो इस सिद्धांत को के लिए उन्होंने इतना ही प्रयोग को किया था। तो इस प्रयोग को आप याद रखेंगे, इससे बहुत सारी बातें बनती है, ठीक है। जिसमें से सबसे पहला बात है कि पावलोव ने इस प्रक्रिया में पावलोव की इस प्रक्रिया में भोजन उद्दीपक है यानी स्टिमुलस है, ठीक है। तो भोजन किसका काम कर रहा है? उद्दीपक का काम कर रहा है, स्टिमुलस का काम कर रहा है। और इसीलिए इस प्रक्रिया में चूंकि स्टिमुलस पर आधारित ही यह पूरा प्रक्रिया था, भोजन पर आधारित ही पूरा प्रक्रिया था। अगर भोजन नहीं दिया जाता तो लार नहीं आता, घंटी बजा के भोजन, ये सब जो चीज़ें आप देख रहे हैं इसमें पूरा कहीं ना कहीं मेन जो इसका आधार है वो भोजन ही था यह प्रक्रिया का, यह प्रयोग का। तो इसीलिए यह प्रक्रिया चूंकि स्टिमुलस पर आधारित है, स्टिमुलस हमारा भोजन था, इसीलिए स्टिमुलस को इसमें से स्टिमुलस में से एस को निकाल दिया और टाइप थ्योरी इसको बना दिया, ठीक है। यानी कि ये जो हमारा सिद्धांत है इसका एक अलग नाम दे दिया गया, क्या? S-Type-Theory. तो S-Type-Theory का मतलब क्या हुआ? Stimulus type theory. Stimulus type theory मतलब उद्दीपक के प्रकार का ये प्रक्रिया है हमारा, ठीक है। इसीलिए इसीलिए पावलोव के इस सिद्धांत को S-Type-Theory के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन मुझे जहाँ तक लग रहा है कि आप लोग अभी उद्दीपक के बारे में अच्छे से नहीं समझ पा रहे हैं कि उद्दीपक आखिर हम कहेंगे किसको। तो चलिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा आपको समझाने का कोशिश करता हूँ उद्दीपक के बारे में कि उद्दीपक क्या होता है। देखिए, उद्दीपक जो स्टिमुलस होता है यह वह पदार्थ होता है जो किसी भी सजीव में उत्तेजना लाने का काम करता है। उत्तेजना उत्तेजना कहने का मतलब क्या है कि आप में एक चीज़ की तलब जगाएगी। जैसे कि आप भूखे रहते, आपको भूख लगी रहती है तो आप खाना को देखेंगे तो आपकी भूख और तेज़ हो जाती है, तो आप में भूख की एक तलब और बढ़ा दिया ये, ठीक है। तो स्टिमुलस यानी उद्दीपक वे पदार्थ होता है जो मनुष्य में उत्तेजना लाने का काम करता है। जैसे कि यहाँ पर आप देखे थे कि कुत्ते के लिए भोजन उद्दीपक का काम कर रहा है। जैसे कि कभी आप बाजार से मार्केट में जा रहे हैं ऐसे ही और आपको भूख लगी है और आप कभी गोलगप्पे को देखते हैं तो क्या होता है कि आपको खाने का मन कर जाता है, आपके मुंह में पानी आ जाती है। तो ये क्या हो रहा है कि आपको एक तो आप भूखे थे और वो गोलगप्पा आपको और भूख को बढ़ा दिया, यानी आपके भूख वाले उत्तेजना को और ज़्यादा बढ़ा दिया। तो ये चीज़ें आपका वहाँ पर उद्दीपक गोलगप्पा कहलाएगी। जैसे कभी आपको आइसक्रीम को देखते हैं तो खाने का मन कर जाता है, कभी इमली को देखते हैं खाने का मन कर जाता है। तो ये सारी चीज़ें क्या होती है, उद्दीपक होती है जो आपके अंदर उत्तेजना को लाती है। भूख क्या है, एक उत्तेजना है, संवेग है, ठीक है। ये उद्दीपक जो है यह वह पदार्थ होता है जो उत्तेजना लाने का काम करता है, ठीक है। इसी को स्टिमुलस कहा गया है, अंग्रेजी में इसे स्टिमुलस कहा जाता है। तो उद्दीपक के बारे में आप यहाँ पे समझ लिए कि उद्दीपक क्या होता है। अब हम बात करेंगे कि एक यहाँ पर एक चीज़ और आपको पढ़ना है, वह है रिस्पॉन्स, यानी कि S R, S for stimulus, R for response. Response को हिंदी में अनुक्रिया कहते हैं और रिस्पॉन्स को हम लोग दैनिक जीवन में भी यूज़ करते हैं। जैसे कहते हैं ना कि वो मेरी बातों का रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है या फिर वो मेरी बातों का रिस्पॉन्स बहुत जल्दी दे रहा है। कहने का मतलब है, अनुक्रिया कहने का मतलब ये है कि जब किसी के सामने कोई चीज़ रखी जाती है तो उसका उसमें रिस्पॉन्स आता है, अनुक्रिया होने लगती है। जैसे आप इमली को देखेंगे तो आपका रिस्पॉन्स आएगा कि मुंह से पानी निकलना। जैसे कभी आपका नाम मान लीजिए मोहन है तो स्कूल में सर बोलेंगे मोहन, तो आप बोलेंगे येस सर। मतलब क्या है कि सर ने आपको जो बातें बताया उसके समक्ष आपने अनुक्रिया दिया, यानी रिस्पॉन्स दिया सर की बातों का। जैसे ही कॉल आपका कोई करता है तो आप कॉल रिसीव करते हैं, मतलब क्या है कि आपने उसके कॉल को रिस्पॉन्स दिया। तो किसी क्रिया के बदले आपका जो प्रतिक्रिया रहती है वह आपका रिस्पॉन्स कहलाता है। जैसे उद्दीपक के कारण जो प्रतिक्रिया होती है उसे अनुक्रिया कहा जाता है। अनुक्रिया को ही अंग्रेजी में रिस्पॉन्स कहा जाता है। ठीक है, तो जैसे कि आप यहाँ पर एग्जाम्पल के समक्ष देखिए कि भोजन को देखकर कुत्ते में लार आता है, यह क्या है? तो भोजन यहाँ पर उद्दीपक है और लार आना क्या है? ये एक रिस्पॉन्स यानी अनुक्रिया है। तो इसको हम लोग ऐसे समझ सकते हैं कि ये जो पूरा प्रक्रिया था, यहाँ पे भोजन हमारा उद्दीपक था और लार हमारा अनुक्रिया है, यानी भोजन हमारा स्टिमुलस था और लार हमारा रिस्पॉन्स है। तो I hope कि आपको स्टिमुलस और रिस्पॉन्स के बारे में अंतर बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा कि दोनों क्या चीज़ें हैं। अगर किसी तरह की समस्या ना है तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए, इस सिद्धांत के अकॉर्डिंग कुछ महत्वपूर्ण बातें निकल के आती है, उसको भी जानना हमें बहुत ज़रूरी है। तो चलिए सबसे पहली बात हम ये देखते हैं कि पहले आपने क्या देखा कि भोजन था, फिर कुत्ते के मुंह में लार आया, उसके बाद क्या किया गया, घंटी बजाया गया, फिर उसके बाद भोजन दिया गया, फिर देखा उसने कि कुत्ते के मुंह में फिर से लार आया, फिर उसने क्या किया कि घंटी बजाया और भोजन नहीं दिया, फिर भी उसने देखा कि कुत्ते के मुँह में लार आ गया। यानी कि यहाँ पर जो प्रक्रिया थी इसमें कोई चेंजेस नहीं आया, भले ही यहाँ पर चेंजेस किया जा रहा था। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण बातें हैं। पहले ये इस टर्म को आप याद रखेंगे, भोजन फिर लार, घंटी प्लस भोजन पर फिर लार, या फिर अंत में सिर्फ घंटी फिर लार। अब आप देखिए यहाँ पर आखिर ये हुआ कैसे था। तो देखिए यहाँ पर कुछ बातें आपको याद रखनी है। एक तो एक साइड में उद्दीपक लिख देता हूँ, एक साइड में अनुक्रिया, यानी एक टाइप स्टिमुलस, दूसरा दूसरी तरफ हम रिस्पॉन्स को लिख देते हैं। अब यहाँ पर समझने का कोशिश कीजिए, बार बार आप देख रहे होंगे कि यू सी एस कहीं पे लिखा रहेगा आपको, कहीं पे you see are लिखा मिलेगा, कहीं पे सी एस लिखा मिलता है तो कहीं पे सी आर लिखा मिलता है आपको। तो कभी आप ध्यान दिए कि आखिर ये यू सी एस का मतलब क्या होता है, यू सी एस आखिर ये होता क्या है? देखिए यू सी एस को अंग्रेजी में कहा गया है अनकंडीशनड स्टिमुलस, ठीक है, यानी कि स्वाभाविक उद्दीपक उत्तेजन, उद्दीपक कह सकते हैं या फिर उत्तेजन कह सकते हैं। और you see are का मतलब क्या हो गया, अनकंडीशनड रिस्पॉन्स, यानी कि एस है तो स्टिमुलस और आर है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा response. S for stimulus, R for response, U S का मतलब हो गया अनकंडीशनड और सी का मतलब हो गया कंडीशनड, और एस फॉर यहाँ पर रिस्पॉन्स नहीं है, यहाँ पर एस फॉर स्टिमुलस होगा, ठीक है, यहाँ पर मिसटाइप हो गया, एस फॉर स्टिमुलस समझिएगा और यहाँ पर are for response है, ठीक है। तो ये चीज़ आप समझिए कैसे क्या हुआ।
तो यहाँ पर आप देखिए कि यूसीएस यानी अनकंडीशनड स्टिमुलस, यानी ये हमारा वो प्रक्रिया होती है जब हम किसी चीज़ को देखते हैं और अचानक हमारे मुंह में पानी आ गया, ठीक है, जैसे गोलगप्पे को देखा और पानी आ गया, तो ये हमारा इसमें कोई अनक, ये अनकंडीशनड है, यानी हमारा ये स्वाभाविक प्रक्रिया है कि हमको भूख लगेगी, हम खाना को देखेंगे, खाने का मन करेगा ही करेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें जब आपके सामने स्वाभाविक रूप से कहीं पर दिखा मिलेगा गोलगप्पे, तो ये स्वाभाविक प्रक्रिया है, तो आपका रिस्पॉन्स भी कैसा होगा, स्वाभाविक होगा। क्योंकि आपको कोई देगा नहीं, सिर्फ आप, आपने अपने मर्जी से देखा और देखने के बावजूद भी आपको मुंह से यहाँ पे पानी आना स्टार्ट हो गया। तो ये हमारा स्वाभाविक उत्तेजन था, जो आपका वहाँ पर गोलगप्पे स्वाभाविक उत्तेजन था, स्वाभाविक उद्दीपक था, और इसलिए आपका जो अनुक्रिया होगी वह भी क्या होगा, स्वाभाविक होगा। लेकिन दूसरा कंडीशन ये है कि जब आपको कंडीशनर कंडीशनड रिस्पॉन्स दिया जाएगा, जैसे घंटी बजा के दिया जाएगा, कभी व्हिसल बजा के दिया जाएगा, सीटी बजा के दिया जाएगा, तो क्या है कि इस चीज़ में क्या अस्वाभाविक है। ऐसे आप सीधे जनरली चल रहे हैं, आप गोलगप्पे को नहीं देख रहे हैं, मान लीजिए किसी एक दूसरे कमरे में आप हैं और आपको घंटी बजाया गया, फिर आपके सामने गोलगप्पे लाया गया, तो ये एक कंडीशन है कि घंटी बजेगा तभी गोलगप्पे आएगा। जैसे कभी आप घर में बैठे रहते हैं और देखते हैं ना कि रोड वगैरह पे ऐसे ही कुछ गोलगप्पे वाला आ जाता है, आइसक्रीम वाले आ जाते हैं, तो वो क्या करते हैं, आ, कोई गाना बजाए रखे हैं रहते हैं या फिर घंटी बजाते हैं, तो हम लोग घर से बाहर निकल के आते हैं। क्यों? क्योंकि मुझे लगा कि वो आइसक्रीम वाला आ गया है, तो जैसे ही घंटी का आवाज़ सुनते हैं आप लोग घर से बाहर निकलते हैं। तो ये आपका कंडीशन है कि यहाँ पर घंटी बजेगी तभी आपके अंदर उत्तेजन होगी, तभी आपके अंदर उत्तेजन होगी, और आपका प्रक्रिया भी जो है यह कंडीशनड है कि घंटी बजेगी तभी आप रिस्पॉन्स देंगे। तो इसी को कहा गया है यूसीएस, इसको कहा गया है यूसीआर, इसको कहा गया है सीएस, इसको कहा गया है सीआर। यानी कि स्वाभाविक उद्दीपन होगा तो स्वाभाविक अनुक्रिया होगी, और स्वाभाविक उद्दीपन होगा तो अस्वाभाविक अनुक्रिया होगी। तो ये सिद्धांत में कैसे स्वाभाविक अनुक्रिया हुई, स्वाभाविक उद्दीपन आया, इसको समझिए। जैसे यूसीएस में आ जाएगा हमारा स्वाभाविक में भोजन था वहाँ पे स्वाभाविक, तो लार का आना ये भी एक स्वाभाविक प्रक्रिया था। यहाँ पर भी आप देखिए कि सी एस, यहाँ पर सी एस में यानी कंडीशन लगा दिया अब कि घंटी बजेगी तभी भोजन दिया जाएगा, तो यहाँ पर घंटी हमारा अस्वाभाविक उद्दीपन था और यहाँ पर क्या था, भोजन हमारा स्वाभाविक उद्दीपन था, ठीक है। तो इसके बाद जो हमारा ये जो यूसीआर आएगा यह भी हमारा स्वाभाविक आएगा, चूंकि यहाँ पर भोजन आ गया मतलब क्या है कि हमारा स्वाभाविक प्रक्रिया है। लेकिन जैसे ही आप वहाँ पर सिर्फ घंटी बजा दीजिएगा और उससे लार आ जाए, ये तो हमारा अस्वाभाविक प्रक्रिया है ना। अगर मान लीजिए आप किसी दूसरे कुत्ते को देखिए उसके सामने पहली बार में घंटी बजा दीजिए, उसका मुँह से लार आएगा नहीं, बिल्कुल नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि उसको ये चीज़ पता नहीं कि घंटी के बाद मुझे खाना मिलेगा। लेकिन पावलोव ने जिस कुत्ते पर प्रयोग किया उसके सामने घंटी बजाइएगा, उसको पता है कि घंटी बजेगी मतलब खाना आएगा, तो उसके सामने यहाँ पे लार आना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये सामान्य कुत्ते में ये, ये प्रक्रिया नहीं होगी, ये सामान्य कुत्ते का स्वभाव नहीं है कि घंटी बजेगा मतलब लार आएगा, इसीलिए उस कुत्ते में जो आ रही थी इसलिए इसको कहा गया है अस्वाभाविक प्रक्रिया। बस इतनी सारी बात आप याद रखिए, आपके पावलोव से सारे क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व होने वाली है। वीडियो थोड़ा सा लंबा जरूर हुआ है, लेकिन आई होप कि आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ रही है। तो इस सिद्धांत के अनुसार पावलोव ने कुछ बातें बताया है। वे कहते हैं कि अनुबंध अनुक्रिया सिद्धांत के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति में कुछ जन्मजात प्रकृति होती है।
प्रवृत्तियां पाई जाती है या फिर प्रतिक्रियाएं भी समाहित रहती है जो किसी उपयुक्त उद्दीपक की स्थिति में उपस्थिति में वो प्रकट हो जाती है। जैसे एग्जाम्पल में सबसे अच्छा है कि भूख, व्यक्ति के सामने भोजन आने पे मुंह से लार टपकना, यानी कि कोई व्यक्ति अगर भूखा है तो उसके सामने जो उपयुक्त उद्दीपक है, जो भोजन अगर आएगा तो उसका रिस्पॉन्स भी आना स्टार्ट हो जाएगा, यानी मुँह से लार टपकना भी स्टार्ट हो जाएगा। तो ये चीज़ें एक पावलोव ने अपने सिद्धांत के आधार पर सारे मनुष्य के लिए यहाँ पर लागू किया। अब हम लोग बात करेंगे अनुबंध अनुक्रिया सिद्धांत का शैक्षणिक महत्व क्या है, इसको शिक्षण से जोड़ने का क्या तात्पर्य था। तो देखिए, पावलोव कहते हैं कि सिद्धांत के अनुसार बालक के स्वभाव में या फिर उसके आदतों में बदलाव करके उचित आदत का निर्माण किया जा सकता है। ठीक है, चूँकि यहाँ पर बार बार एक चीज़ को करेंगे तो उसके अंदर वो चीज़ें बदलाव आ जाएगी कुत्ते की तरह। ठीक है, तो इसलिए इसको शैक्षणिक क्षेत्र में इस तरह से हम लोग देख सकते हैं। जैसे हम लोग सभी लोग जानते हैं कि अनुकरण भाषा सीखने के लिए सबसे बेहतरीन संसाधन होता है। तो यहाँ पर क्या है कि बच्चों में भाषा का विकास भी सिद्धांत के आधार पर किया जा सकता है। गणित के शिक्षण में यह सिद्धांत काफ़ी उपयोगी है। बच्चों में अभिवृत्ति का विकास अगर कराना हो तो वहाँ पर भी यह सिद्धांत काफ़ी उपयुक्त साबित होगा और भय का निवारण करने के लिए भी यह सिद्धांत काफ़ी अनिवार्य है। साथ ही साथ आप पाएंगे कि यह सिद्धांत बच्चों के समाजीकरण के लिए भी आवश्यक होता है। तो I hope कि आपको ये पूरा प्रक्रिया बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया। ये पावलोव का जो सिद्धांत था वो आपको ईजिली समझ में आ गया, किसी तरह का किसी तरह की कोई समस्या नहीं है, ऐसा मुझे उम्मीद है। अगर फिर भी आप सबों को किसी प्रकार की समस्या हो, समझने में दिक्कत हो, तो आप हमें कमेंट के माध्यम से सूचित कर जरूर करेंगे, आपको वो चीज़ दूर दूर की जाने की पूरे कोशिश की जाएगी हमारी तरफ से। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल वाले आइकन को प्रेस कर ही लीजिए, ताकि इसी तरह के जब कभी भी और भी रोचक, महत्वपूर्ण और उपयोगी वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप सबों तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो इस वीडियो में बस इतना ही था, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए हमारे चैनल RKR STUDY को। धन्यवाद।